Ayodhya विवाद में गुरुवार को Sri Sri रविशंकर ने तो साफ कर दिया है कि वो अपनी कोशिशें जारी रखेंगे। उनका मानना है कि यदि लोग एक साथ आकर इस मुद्दे पर बात करेंगे तो इसका समाधान निकाला जा सकता है, जिसके चलते वे लगातार हिंदू मुस्लिम नेताओं से मुलाकात कर दशकों पुराने इस विवाद को बातचीत के जरिए हल करने की संभावनाएं टटोल रहे हैं, लेकिन कामयाबी नहीं मिल रही है। वहीं बाबरी मस्जिद एक्शन कमेटी ने कहा है कि अगर Sri Sri ये चाहते हैं कि मुस्लिम पक्षकार मस्जिद से अपना हक छोड़ दे तो ये नामुमकिन है। लेकिन इस बीच अपने विवादित बयानों से सुर्खियों में रहने वाले जगतगुरु शंकराचार्य स्वामी Swaroopanand Saraswati ने Sri Sri पर बड़ा हमला बोला है। Swaroopanand Saraswati ने आरोप लगाया है कि सस्ती लोकप्रियता को पाने के लिए Sri Sri ऐसा तमाशा कर रहे हैं। तो राम मंदिर को लेकर Sri Sri की कवायद अब Swaroopanand Saraswati को सस्ती पब्लिसिटी लग रही है। ऐसे में ये देखना बाकी है कि क्या राम मंदिर पर Sri Sri की कोशिशें रंग ला पाएंगी और बरसों से पड़ा कृष्ण मंदिर क्या सुलझ पाएगा, ये तो वक्त ही बता पाएगा। NMF news की रिपोर्ट।